जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब मस्त होंगे। आज हम average के Top 10 क्वेश्चनों को देखने वाले हैं, जो सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए काफ़ी यह महत्वपूर्ण सेशन होने वाला है। ये आपका अपना चैनल है the Gyan show education. Please आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। Average यानी कि औसत, average यानी औसत, औसत के Top 10 Question है ना, Top 10 क्वेश्चनों को हम देखेंगे। कुछ बेसिक पॉइंट पर जाते हैं। जैसे मान लो अगर औसत में लिखा हो कि कोई नंबर ज्वाइन हो रहा है ना, ज्वाइन, तो ज्वाइन और लेफ्ट का कंसेप्ट क्या होता है? ज्वाइन यानी join new average, join new average बराबर क्या होता है? ओल्ड average बराबर ओल्ड average प्लस का नंबर ऑफ ओल्ड नंबर है ना, number of old number plus number of new number बटा number of new number into average difference. इधर क्या आएगा? Average डिफरेंस आएगा, है ना। अगर किसी संख्या में कोई संख्या जुड़ रही हो तो ज्वाइन ऑफ न्यू average, उसका नए का average क्या आएगा? Old average plus new old number and number of old number, जो पहले नंबर दिए हुए हैं, प्लस न्यू नंबर यानी कि जो ज्वाइन हो रहे हों बटा new new number into average का डिफरेंस। ये हो गया। अगर यहीं कहीं रिप्लेसमेंट की बात आ जाए, अगर कहीं यहीं पर री रिप्लेसमेंट की बात आ जाए, उसके लिए हम कौन सा फार्मूला लगाते हैं? न्यू, क्या न्यू, न्यू मतलब जो आया है, न्यू मतलब जो आया है, न्यू बराबर क्या हो जाएगा? ओल्ड, ओल्ड यानी कि जिसको रिप्लेस किया गया हो, जिसको रिप्लेस किया है ना, जिसको रिप्लेस, रिप्लेस किया गया हो, प्लस नंबर, नंबर कौन से, जितनी संख्या दी हुई है, plus into number into average difference. यहाँ पे क्या आएगा? Average डिफरेंस आएगा। ओके, यानी कि न्यू जो है इक्वल क्या हो जाएगा? ओल्ड यानी जिसको रिप्लेस किया, प्लस नंबर इंटू average का डिफरेंस। चलिए यहाँ से सीधे क्वेश्चन को हम देखते हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर 1 है कि 11 संख्याओं का औसत कितना है? 10.9 है। यदि पहली छः संख्या का औसत 10.5 है और अंतिम छः संख्या का 11.4 है तो म-, तो मध्य संख्या बताइए, यानी मध्य मतलब बीच वाली संख्या बताइए। तो क्या करेंगे हम ऐसे क्वेश्चन क्या करते हैं, यानी कि 11 संख्याओं का अगर औसत कितना है 10.9 है, औसत बराबर क्या होता है? औसत बराबर होता है पदों का योग पदों का योग बटे पदों की संख्या, पदों की संख्या ये होता है ना। तो इसमें देखिए आप क्या कह रहे थे, अगर ग्यारह संख्याओं का औसत कितना है, अगर ग्यारह संख्याओं का औसत टेन पॉइंट नाइन है तो इन, इनका योग कितना हो जाएगा। अगर इनके योग की बात करें यानी कि दस पॉइंट नौ इंटू ग्यारह कर देंगे तो इनका योग आ जाएगा। जी हाँ, तो कितना आएगा, ग्यारह नौ निन्यानवे, ग्यारह करना ग्यारह नौ निन्यानवे और ग्यारह करना ग्यारह, यानी कि यहाँ पर दशमलव, यानी कि एक सौ उन्नीस पॉइंट नौ हो जाएगा। यानी ग्यारह संख्याओं का योग कितना आ जाएगा, एक सौ उन्नीस पॉइंट नौ हो जाएगा। अब कह रहा है कि छः संख्या का औसत कितना है, दस साढ़े दस है, यानी कि छः संख्या का औसत अगर साढ़े दस हो गया तो छः संख्याओं का योग कितना हो जाएगा, यानी कि दस पॉइंट फाइव इंटू सिक्स, तो कितना होगा, छः पंचे तीस और छः करना छः, यानी कि तिरसठ आ जाएगा। ठीक, अब कह रहा है कि और अंतिम छः संख्या का औसत कितना है, ग्यारह पॉइंट चार है, यानी कि छः संख्या कितना है, ग्यारह पॉइंट चार है। तो इन छः संख्याओं का योग कितना होगा, ग्यारह पॉइंट चार इंटू सिक्स, यानी छः चौक चौबीस के चार हासिल बचा दो, और छः करना छः दो आठ, और छः करना छः, और यहाँ लग जाएगा पॉइंट, यानी कि अड़सठ पॉइंट फोर। ये क्या हो गया, ये देखिए तिरसठ पॉइंट यानी तिरसठ छः संख्याओं का योग हो गया और अड़सठ पॉइंट फोर छः संख्या का योग हो गया। तो इन दोनों को अगर आपस में ऐड कर दें तो कितना हो जाएगा, अगर तिरसठ पॉइंट और छियासठ अड़सठ पॉइंट चार को यानी कि छः संख्या छः संख्या टोटल कितना हो जाएगी, बारह संख्या, बारह संख्या योग कितना होगा, यानी कि पॉइंट का चार और आठ तीन ग्यारह का एक और छः छः बारह एक तेरह, कितना आया, एक सौ इकतीस पॉइंट चार आया। इधर कितना आया था, एक सौ उन्नीस पॉइंट नौ आया था। तो इकतीस पॉइंट चार क्यों आ गया, क्योंकि यहाँ पे तो ग्यारह ही संख्या है और यहाँ पे छः ये अच्छे ये टोटल कितनी बारह संख्या होगी। ये बारह संख्या कहाँ से हो गई, जो ये जो ये मध्य की बात कर रहा है ना, यही बीच वाली संख्या क्या हो गई, दो बार ऐड हो गई है। यही बीच वाली संख्या हमारी जो है दो बार ऐड हो गई है। तो उसका मान कितना आएगा, अगर हम क्या करें एक सौ इकतीस पॉइंट चार यानी कि एक सौ इकतीस पॉइंट चार को अगर एक सौ उन्नीस पॉइंट नौ में से घटा देंगे तो कितना आएगा, ग्यारह पॉइंट फाइव आएगा। यानी कि अतः वो मध्य का मान कितना आएगा, ग्यारह पॉइंट फाइव आएगा। इतना आंसर आया, यानी कि इतना ताम झाम करने के बाद हमारा आंसर कितना आया, ग्यारह पॉइंट फाइव आया। अगर इतना हमें ना करना पड़े, शॉर्ट में आंसर कैसे आए उसको देखिए आप। हम शॉर्ट में यानी कि देखिए शॉर्ट कैसे आएगा, यानी ग्यारह संख्याओं का माध्य average कितना है, नाइन पॉइंट टेन है। फिर इधर छः संख्याओं का औसत कितना है, दस पॉइंट फाइव है, और फिर छः का औसत कितना है, ग्यारह पॉइंट चार है। ठीक, यहाँ तक समझ में आया ना। अब आगे देखिए।
ये जो छः संख्याओं का औसत कितना है, दस पॉइंट फाइव है, इधर ग्यारह कितना है, दस पॉइंट नौ है, यानी कि कितना कम है, पॉइंट का चार कम है, पॉइंट का चार कम है, कितना, एक रेशियो बराबर, लेकिन है कितना, छः रेशियो है, तो कितना हो जाएगा, इंटू सिक्स हो जाएगा, तो कितना आया, छः चौक चौबीस, यानी कि टू पॉइंट फोर आया। क्या आया, माइनस का, क्यों, क्योंकि दस पॉइंट फाइव दस पॉइंट नाइन से क्या कम है, है ना, यानी कि इस छः संख्याओं का योग जो है माइनस टू पॉइंट फोर आ गया, ठीक। अब इसमें आइए, दस पॉइंट फोर, दस, दस पॉइंट नाइन से ग्यारह पॉइंट फोर क्या ज़्यादा है, कितना ज़्यादा है, पॉइंट का फाइव ज़्यादा है, कितना ज़्यादा है, पॉइंट का फाइव ज़्यादा है। इसमें ये तो माइनस में इतना कम था, ये तो माइनस का, ये तो सॉरी प्लस का पॉइंट फाइव ज़्यादा है, ठीक, कितना प्लस का पॉइंट फाइव ज़्यादा है, कितने रेशियो, यानी एक रेशियो का मैं इतना है तो है छः रेशियो, तो इंटू इसे छः से गुणा कर देंगे तो कितना आएगा, छः पंचे तीस, यानी कि तीन नंबर, प्लस का तीन नंबर। अब आगे देखिए, यानी कि minus point minus two point four plus का थ्री, अगर इसको वापस हम ऐड करेंगे तो नेट हमारा कितना आएगा, यानी कि नेट कितना आएगा, यानी कि जब प्लस का जीरो पॉइंट सिक्स नंबर आएंगे, प्लस का जीरो पॉइंट सिक्स नंबर आएगा, है ना, क्योंकि अगर तीन में से टू पॉइंट फोर घटा देंगे तो प्लस का सिक्स फोर आएगा। ये हमारा क्या आया, average आया, एक average एक, तो इसी हम जो नेट average था यानी दस पॉइंट नाइन था, इसमें क्या कर देंगे हम ऐड कर देंगे, यानी कि दस पॉइंट नाइन में जब प्लस का पॉइंट सिक्स ऐड कर देंगे तो ग्यारह पॉइंट फाइव आएगा नहीं आया, आंसर नंबर ए। कम टाइम लगा ना, पहली बार आप देख रहे हो तो इसलिए हम समझाने में टाइम लग रहा है, जब इसी को दो तीन बार कर लोगे तो डायरेक्ट कम से कम टाइम में करोगे, ठीक। कितना है, ग्यारह पॉइंट फाइव आया। नेक्स्ट Question कह रहा है कि चौबीस संख्या चौबीस विद्यार्थियों का औसत कितना है, पैंतीस है, पैंतीस की यदि अध्यापक के वजन को किसी किसी को भी शामिल कर लिया जाता है तो औसत चार सौ ग्राम बढ़ जाता है, तो अध्यापक का वजन ज्ञात कीजिए। यानी ज्वाइन वाला कंसेप्ट है, कौन सा ज्वाइन कंसेप्ट है, जो हमने ये कंसेप्ट बताया था, ठीक। इस फार्मूले का हम यहाँ पर यूज करेंगे। देखिए कैसे, कह रहा है चौबीस विद्यार्थी औसत कितना है, पैंतीस है, यानी ओल्ड औसत कितना आया था, पैंतीस आ गया था, ठीक। प्लस कह रहा है और ओल्ड नंबर कितना है भाई, चौबीस, यानी चौबीस विद्यार्थी हो गए, प्लस कितने जोड़ रहे हैं, कोई एक अध्यापक जोड़ा, यानी प्लस का वन बटा जो जोड़ रहा है उसी को बटे से भाग कर देते हैं, इंटू इनका डिफरेंस, डिफरेंस कितना है चार सौ ग्राम, डिफरेंस कितना है भाई चार सौ ग्राम, क्या बढ़ जा रहा है, तो जब चार सौ ग्राम बढ़ जा रहा है, जब चार सौ ग्राम को अगर केजी में काउंट करके कितना आएगा, बटा हज़ार कर देंगे, यानी कि पॉइंट फोर आएगा, है ना। चार सौ ग्राम में अगर के जी मिलाएंगे तो कितना आएगा, पॉइंट फोर आएगा, यानी चार सौ बटा एक हज़ार, तो यानी पॉइंट फोर आ गया, यानी कि जीरो पॉइंट फोर किसका, प्लस का, यानी बढ़ रहा है। अगर घटता तो माइनस होता, लेकिन बढ़ा तो प्लस का। अब आगे देखिए, अब बराबर कौन सा आएगा, जो ज्वाइन हो रहा है ना उसका average आएगा, ठीक। देखिए यानी कि इधर तो हो गया पैंतीस प्लस चौबीस एक पच्चीस, पच्चीस बटा एक मतलब पच्चीस इंटू कितना है, जीरो पॉइंट फोर है, कितना है, जीरो पॉइंट फोर है, यानी कि पैंतीस प्लस पच्चीस चौका सौ, कितना है, यहाँ से दस नंबर आ गया। पैंतीस प्लस दस कितना हो गया, पैंतालीस, यानी कि जो ज्वाइन हो रहे हैं उनका औसत कितना आया, पैंतालीस आया। लेकिन एक आदमी का योग कितना है, पैंतालीस है। अगर एक का औसत या खुद का योग बराबर होता है ना, यानी कि पैंतालीस, ऑप्शन नंबर है, दैट इज करेक्ट आंसर। यानी कि जो ज्वाइन हुआ है उस व्यक्ति की आयु कितनी आई, पैंतालीस आई, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा कि एक नाव में लदे अट्ठारह बॉक्सों में पचहत्तर की गिरा के एक बॉक्स को नए बॉक्स द्वारा बदल दिया गया है। तो रिप्लेसमेंट वाला क्या होता था, यानी कि न्यू जो आया है बराबर जिसको रिप्लेसमेंट किया गया है कितने, पचहत्तर के जी को, यानी कि पचहत्तर। फिर क्या हो रहा है कि प्लस नंबर ऑफ, यानी कितने हैं, कितने अट्ठारह बॉक्स हैं, कितने अट्ठारह बॉक्स, यानी कि अट्ठारह हो गया, इंटू घटा या बढ़ा कितना हो रहा है, देखिए यहाँ पे, यानी कि टू पॉइंट फाइव की गिरा बढ़ रहा है, यानी प्लस का टू पॉइंट फाइव के जी बढ़ रहा है ना, वही जो average का डिफरेंस इतना आया। फिर देखिए पचहत्तर प्लस यानी कि कितना है, अट्ठारह को अगर, अगर गुणा करेंगे हम टू पॉइंट फाइव से कितना आएगा, यानी पैंतालीस आएगा, कितना आएगा, पैंतालीस आ जाएगा, ठीक। अट्ठारह पंचे नब्बे यानी कि जीरो, अट्ठारह दो छत्तीस नौ पैंतालीस, यानी पैंतालीस आ गया। पचहत्तर पैंतालीस कितना हो गया, पाँच पाँच दस आठ चार बारह, कितना एक सौ बीस आया। यानी कि जो व्यक्ति रिप्लेसमेंट किया गया था, यानी कि जो, जो नया व्यक्ति जिसको रिप्लेसमेंट किया उसकी एज कितनी थी, एक सौ बीस होगी, कितनी होगी, एक सौ बीस। ऑप्शन में नहीं है तो एक सौ अट्ठाईस को आप एक सौ बीस बना लीजिए आप, ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा, ठीक। यानी कि नए बॉक्स का वजन कितना हो गया, एक सौ बीस हो गया। बात समझ आ रही है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक क्रिकेट खिलाड़ी के दस पारियों का रनों का औसत कितना है, बत्तीस है, ठीक। अगली पारी यानी अगली पारी पारी में वह कितने रन बनाए जिससे उसके औसत रन जो है चार रन बढ़ जाए, तो क्या होगा, यानी कि ज्वाइन कंसेप्ट है, यानी कि न्यू बराबर क्या हो जाएगा, बराबर कितनी पारियां हैं, दस पारी, लेकिन उनका औसत कितना है बत्तीस, यानी कि ओल्ड औसत प्लस जो जुड़ रहा है, यानी कि पहले ओल्ड पारी कितनी है दस थी, कितनी पारी जुड़ी अगली, यानी कि एक ही जुड़ी, बटा एक, घटा या बढ़ा चार रन बढ़ गया, यानी कि प्लस का फोर रन बढ़ गए। ठीक, अब आगे देखिए, यानी कि बत्तीस प्लस बत्तीस प्लस दस एक ग्यारह, ग्यारह बटा एक यानी कि ग्यारह ही आएगा, इंटू कितना आया प्लस का चार यानी कि चार हो गया, बराबर बत्तीस प्लस ग्यारह चौक चौवालीस, बत्तीस चौवालीस का योग कितना होगा चार दो छः, चार तीन सात, कितना छिहत्तर आया। यानी कि जो नया व्यक्ति, जो नई पारी होगी, यानी जो नई नौवीं पारी होगी उसका रन रेट कितना होगा छिहत्तर रन होगा, है ना, कितना आ गया छिहत्तर आ गया। ओके नेक्स्ट देखिए, क्या रहा कि एक क्रिकेट में आठ पारियों का पारियों में कुछ रन है, कुछ रन है, हमें वो रन पता नहीं है। ठीक है, हम मान लीजिए कि ये ज्वाइंट कंसेप्ट है, यानी कि न्यू बराबर क्या होगा ओल्ड नंबर, तो ओल्ड नंबर हम नहीं पता है, यानी कि इसको हम एक्स मान ले रहे हैं, प्लस नंबर ऑफ पारी कितनी है पहले आठ है, फिर नौवीं पारी यानी एक पारी बढ़ गई, जो बढ़ी है उसी का बटे कर दें, इनका औसत कितना आ रहा है भैया नौ, यानी कि उसका औसत नौ रन बढ़ गया, यानी कि प्लस का नाइन। ठीक, ये जो सौ क्या है, ये जो नौवीं पारी होती है यह न्यू की जगह उसी का तो वही तो नंबर आता है, यानी कि जो जोड़ है उसी का average आता है, एक जुड़ेगा तो उसका जो खुद का नंबर होगा वही औसत के बराबर होगा, यानी कि ये हमारा सौ नंबर आ गया, ये हमारा तो नंबर आ गया। अब इसको देखिए सौ बराबर क्या होगा, बराबर एक्स, एक्स क्या है ये आठ पारियों का average है, वही हमें निकालना है, प्लस आठ एक नौ, नौ इंटू नौ, ओके, तो कितना आएगा सौ बराबर एक्स प्लस नौ नौ इक्यासी, तो यहाँ से हमारा एक्स बराबर क्या हो जाएगा उन्नीस, क्योंकि अगर सौ में से इक्यासी घटेंगे तो क्या उन्नीस आएगा। एक्स का मान क्या है उन्नीस आया, उन्नीस क्या आया जो हमारा पुराना औसत था, तो कह रहा है तो उसके रनों का नया औसत, हमें पुराना औसत ना पूछ के हमें नया औसत पूछा है, कितना पूछा हमें नया औसत पूछा है, ना कि पुराना। ये तो पुराना हमारा उन्नीस एक्स पुराना आया, लेकिन नया औसत कितना आएगा तो कितना नौ रन बढ़ रहा था ना, यानी कि उन्नीस प्लस नौ बराबर कितना हो जाएगा अट्ठाईस, यानी कि नया औसत हमारा क्या होगा, अट्ठाईस होगा। ओके, अगर ओल्ड औसत पूछता तो उन्नीस होता, लेकिन न्यू पूछ रहा है तो जो नौ नौ रन बढ़ रहा है ना उसी को हम ऐड कर देंगे, कितना हो जाएगा, अट्ठाईस रन हो जाएगा। बस समझ में आ रही है ना। देखिए एक बल्लेबाज जो ग्यारह पारियों का एक निश्चित औसत रन है, बारहवीं पारी उसके बाद मध्य नब्बे रन बनाया, ठीक है, यानी बारहवीं पारी में कहने मतलब नब्बे रन बना तो उस, उसका औसत पाँच रन कमी आ गई, यहाँ पर कमी आ गई तो उसका प्रारंभिक औसत पूछिए। इसमें नया औसत पूछा गया तो इसमें प्रारंभिक औसत पूछा गया। तो देखिए आप जो नई पारी जोड़ी उसका रन कितना था, नब्बे, यानी कि नब्बे रन बनाए, ठीक, बराबर जो पुरानी ग्यारह पारियों का औसत पता नहीं तो उसको हम एक्स मान लें, प्लस कितनी पारी थी ग्यारह, जुड़ी कितनी बारह, यानी कि एक जुड़ी बटे का एक बटे एक, उनका जो डिफरेंस जो average डिफरेंस है कितना आया, पाँच रन कमी, यानी कि माइनस का फाइव। बात समझ में आ गई ना। यानी पिछले बैक में क्या हो रहा था, बैक में प्लस का नाइन यानी कि नौ रन बढ़ रहा था, लेकिन यहाँ क्या हो रहा माइनस नौ रन पाँच रन की कमी हो रही है तो यहाँ माइनस लगा दिए। देखिए नब्बे बराबर क्या होगा, एक्स एक्स यानी कि प्लस ग्यारह एक बारह, बारह बटा एक यानी बारह इंटू माइनस का फाइव आएगा। यहाँ से देखिए नब्बे बराबर एक्स बारह पंचे साठ, यानी बारह पंचे साठ किसका आएगा, माइनस आएगा। क्यों, क्योंकि प्लस और माइनस माइनस प्लस माइनस यानी बारह पंचे साठ, तो यहाँ से एक्स बराबर कितना आ जाएगा, नब्बे प्लस साठ एक सौ पचास, ठीक, क्योंकि जब साठ इस साइड में आएगा तो माइनस से प्लस हो जाएगा, यानी एक्स बराबर कितना आ गया, एक सौ पचास आ गया। एक्स बराबर कितना आया, एक सौ पचास आया। ये क्या आया, एक सौ पचास हमारा एक्स क्या है, ये हमारा ओल्ड औसत आया। क्या ओल्ड औसत है, लेकिन पूछा क्या है, उसका प्रारंभिक औसत यानी कि पुराना वाला, तो पुराना औसत हमारा कितना है, एक सौ पचासी है, यानी कि एक सौ पचासी में किसी ने, यानी कि answer number E, that is correct answer. का नया औसत पूछता, अगर यहीं पे ओल्ड एंड नया और नया औसत पूछता तो एक सौ पचास तो था ही, लेकिन पाँच रन कमी हुई है तो माइनस पाँच कितना होता, एक सौ पैंतालीस होता। नए में तो एक सौ पैंतालीस होगा, लेकिन यहाँ पूछा है उसका प्रारंभिक यानी पुराना वाला, तो ऑप्शन नंबर ई आएगा, ए नहीं होगा, ठीक। आगे देखिए कह रहा है कि तीस विद्यार्थियों का एक कक्षा में औसत कितना चौवन है, तीस विद्यार्थियों का औसत कितना है, चौवन है, ठीक है, चौवन हो गया। एक कक्षा में एक नया विद्यार्थी शामिल होता है और उसका वजन दो सौ ग्राम घट जाता है। भाई दो सौ ग्राम को अगर हम केजी में ले जाएंगे तो बटा एक हज़ार से भाग कर देंगे, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, यानी एक न एक पाँच, कितना आएगा, पाँच आएगा, यानी कि पॉइंट टू आएगा। नहीं समझ में आया, फिर से देखिए जब हम 200 ग्राम को केजी में ले जाएंगे तो बटा एक हज़ार से भाग करेंगे, दो जीरो दो जीरो, यानी कि दो बटा कितना आएगा, दो बटा दस आएगा। दो बटा दस को क्या लिख सकते हैं, पॉइंट टू लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। कह रहा है कि तीस विद्यार्थी हैं, ठीक है, यानी कि नए का हमें औसत निकालना है, बराबर ओल्ड, ओल्ड औसत हमारी कितनी है, चौवन है, यानी कि चौवन तो ये हो गया, प्लस ओल्ड नंबर कितना है, तीस। कि-, कितने विद्यार्थी ज्वाइन हो रहे हैं, एक नया, एक जोड़ा, यानी प्लस का वन बटे का वन, जो जोड़ा उसे इसके भाग कर देते हैं, इंटू उसका डिफरेंस आता है, average डिफरेंस। Average डिफरेंस कितना है, दो सौ ग्राम घट जा रहा है, यानी कि जीरो पॉइंट टू ग्राम क्या हो रहा है, केजी घट रहा है, ठीक, डिफरेंस आ गया। अब देखिए यानी चौवन बराबर तीस प्लस कितना होगा, इकतीस, तीस प्लस कितना हो जाएगा, इकतीस इंटू माइनस का जीरो पॉइंट टू, है ना, यानी कि चौवन प्लस माइनस माइनस इकतीस दूना बासठ, यानी कि सिक्स पॉइंट टू आएगा, इकतीस दूना बासठ यानी कि सिक्स पॉइंट टू आ गया। तो जब चौवन में से सिक्स पॉइंट टू घटाएंगे तो कितना बचेगा, सैंतालीस पॉइंट एट बचेगा। बचेगा नहीं बचेगा, क्योंकि चौवन में से छः जाएंगे तो अड़तालीस बचेगा, अड़तालीस में जब पॉइंट दो जाएगा तो सैंतालीस पॉइंट आठ बचेगा। तो कह रहा है कि नए विद्यार्थी का वजन क्या होगा, नए विद्यार्थी का वजन क्या होगा, तो क्या होगा, जब इतनी कमी हुई है यानी कि अड़तालीस सैंतालीस पॉइंट एट आएगा, सैंतालीस पॉइंट एट यानी कि अड़तालीस के समथिंग पास में आएगा, यानी कि अड़तालीस को हम टिक मार के आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। अगर सैंतालीस पॉइंट एट नहीं दिया है तो हम अड़तालीस को टिक मार के आगे बढ़ सकते हैं। अब देखिए एक समिति में आठ, अ, व्यक्तियों का औसत, अ, औसत आयु में दो वर्ष की वृद्धि हो जाती है। जब दो व्यक्ति उनकी आयु यहाँ यानी पैंतीस और पैंतालीस वर्ष की थी तो दो महिलाओं द्वारा प्रतिस्थापित कर दिया गया जाता तो उन दो महिलाओं का औसत बताइए, ठीक है, यानी कि रिप्लेसमेंट वाला क्वेश्चन है। तो कितने विद्यार्थी हैं, आठ, आठ तो हमारे विद्यार्थी हो गए, ठीक। तो किसको रिप्लेसमेंट कर रहे हैं, आठ तो हमारे व्यक्ति हो गए, देखिए थोड़ा ध्यान से, ये हमारे आठ तो व्यक्ति हो गए, यानी कि उनका औसत कितना, दो वर्ष वृद्ध हो जाती है, यानी कि दो वर्ष वृद्ध हो गई है ना। उन्होंने किसको रिप्लेसमेंट किया, फिर से लगा रहा है।
यार यहाँ से देखिए रिप्लेसमेंट केस क्या होता है, यानी कि न्यू यानी कि जो आया है बराबर ओल्ड यानी जिसको रिप्लेसमेंट किया गया है प्लस एन यानी कि number of candidate into average का डिफरेंस। ये हमारा क्या होता है, ये हमारा फार्मूला होता है। इसी फार्मूले को हम यूज करेंगे। हमें निकालना क्या है, दो महिलाएं, कौन महिलाएं को महिलाओं द्वारा जो प्रस्थापित कर रही हैं, ठीक है, उनका यानी कि न्यू का हमें आई ए निकालना है, ठीक, बराबर ओल्ड हमारा कितना है पैंतीस और पैंतालीस, यही दो व्यक्ति है ना, इनको प्रस्थापित किया गया है, तो पैंतीस से पैंतालीस का कितना हो गया, अस्सी हो गया, यानी कि अस्सी अस्सी है ना, अस्सी वर्ष वाले आदमी को हटा देगा, यानी पैंतीस पैंतालीस हो कितना अस्सी हो गया, प्लस टोटल कितने लोग हैं, आठ लोग हैं, यानी आठ कर दिए। इनके औसत में घाटा या बढ़ा, दो की वृद्धि हुई, यानी कि इंटू टू का गुणा कर देंगे। अभी किसका है, प्लस का है ना, यानी प्लस का टू से गुणा कर देंगे, ठीक। अब देखिए अस्सी प्लस आठ दूना सोलह, तो कितना आया, अस्सी प्लस सोलह कितना आ गया, छियानवे आ गया। ये छियानवे क्या आया, ये न्यू यानी कि जो जो लोग इनको रिप्लेसमेंट किए हैं तो उनका एक क्या है औसत आया, तो छियानवे जो है औसत आया। लेकिन कितने लोग रिप्लेसमेंट किए थे, दो लोग, यानी दो महिलाएं थी। तो जब दो का योग कितना है, छियानवे है, तो इनका औसत कितना आएगा, यानी कि छियानवे बटा दो बराबर कितना आएगा, तैंतालीस, तैंतालीस आएगा। कितना आएगा, तैंतालीस आएगा, तैंतालीस अड़तालीस आएगा। ओके, छियानवे छियानवे बटा दो कितना आएगा, अड़तालीस, यानी ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। ये जब हमारा न्यू आया तो क्या आया, उनका औसत, उनका योग आया ना, तो छियानवे तो उनका योग आया, यानी दो महिलाओं की एज आ गई। अगर दोनों की एज आ गई, अगर औसत निकालेंगे तो दो से भाग कर देंगे तो कितना अड़तालीस, यानी अड़तालीस साल उनकी क्या आएगी, औसत आएगी। किनकी, वो दो महिलाओं की जिन्होंने दो व्यक्तियों को रिप्लेस किया, किनको, पैंतीस वर्ष के और पैंतालीस वर्ष के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पांच संख्या का औसत कितना है, सात है। आदि जब तीन नई संख्याओं को शामिल कर लिया जाता है तो उनका औसत आठ पॉइंट फाइव हो जाता है, तो नई तीन संख्या औसत निकालें, कैसे निकालेंगे, देखिए ज्वाइन कंसेप्ट है, कितना ओल्ड औसत हमारा कितना है, सात है, प्लस ओल्ड नंबर हमारा कितना है भाई, फाइव है, फाइव प्लस जो ज्वाइन हो रहे हैं, कितने लोग ज्वाइन हो रहे हैं, तीन लोग, यानी प्लस का तीन, जो ज्वाइन हो रहे हैं उसी से हम क्या कर देंगे, भाग कर देंगे, इंटू इनके औसत का डिफरेंस कितना हो गया, एट पॉइंट फाइव हो जाता है, यानी सात से साढ़े आठ हो जाता है, यानी कितना प्लस का वन पॉइंट फाइव में इंक्रीजमेंट हो जाता है। बात समझ में आई ना। अब आगे देखिए।
यानी कि सेवन प्लस पाँच तीन आठ, यानी कि आठ बटा तीन हो गया इंटू वन पॉइंट फाइव। तो फाइनली कितना होगा, सेवन प्लस आठ और पंद्रह, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, यानी कितना आएगा, बारह आएगा। बारह बटा तीन, तीन करना तीन, आ, तीन चौक बारह, यानी सात चार कितना हो गया, फाइनली सात चार ग्यारह हो गया। ये सात चार ग्यारह क्या आया, वो जो तीन नए नंबर आए ना उनका औसत आया, यानी कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, है ना। ये कौन आया, ये ग्यारह आया, यानी जो तीन नए नंबर जुड़े उनका औसत आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सत्तर और नब्बे के बीच सभी संख्याओं का अभाज्य औसत बताइए। तो सत्तर और नब्बे के बीच अभाज्य संख्या कौन होती है, एक तो इकहत्तर होगा, बहत्तर यानी एक तिहत्तर होगा, चौहत्तर होगा नहीं, पचहत्तर, छिहत्तर, सतहत्तर, अठहत्तर नहीं, उन्यासी एक अभाज्य संख्या होगी, फिर अस्सी, फिर क्या होगी, इक्यासी नहीं, बयासी नहीं, तिरासी होगी, फिर चौरासी, फिर पचासी, फिर छियासी, फिर क्या सत्तासी नहीं, अट्ठासी, फिर एक नवासी। ये इतनी क्या हुई, इतनी हमारी अभाज्य संख्याएं हुई सत्तर और नब्बे के बीच में। ठीक, कह रहा है इनका औसत बताइए, तो पहले इनका योग करेंगे हम, यानी नौ तीन बारह, बारह नौ, बारह नौ कितना होता है, बारह नौ इक्कीस, इक्कीस तीन चौबीस एक पच्चीस, कितना है पच्चीस आ गया। ठीक, हासिल दो, आठ दो दस, अट्ठारह, अट्ठारह सात पच्चीस, पच्चीस सात बत्तीस, अब बत्तीस सात कितना हुआ उनतालीस बटा एक दो तीन चार पाँच, पाँच नंबर है, पाँच से भाग कर दीजिए, यानी पाँच करना पाँच करना पाँच, अब पाँच सते पैंतीस, हासिल बचा चार, अब पाँच नौ पैंतालीस, कितना आया सेवेंटी नाइन आया, यानी कि इनका औसत कितना आएगा सेवेंटी नाइन आएगा। ये आप लोगों का एच डब्ल्यू रहेगा, इसको आप लगा कमेंट बॉक्स में बताइए। चलिए आज के लिए इतना ही, जय हिंद जय भारत।